हलो एवरिवन वेलकम बैक टू माई नीव व्लॉग कैसे आप सब लोग होप यौल विल बे अपसलूटली फाइन गाइज रादे रादे जैमाता देओं सो गाइज आज का व्लॉग होने वाला बहुत ही जगदस क्यूंकि हम कर रहे हैं नवरातरों की तैयारी भाही कल से नव यहां पर देख लीजे जवे मैंने भून के और दूट डाल दिया है तो यहां इनके लिए बना रही हूं मैं और गाइस नाव लॉट आव लॉट आप टू लॉट यहां ट्रेंपल जो मंदिर हमारे घर का है मंदिर वो करना है आफ्टर दाट आपर एब टो मार्के फोर बा इनके जूलरी लिया हूं नहीं वह पहना दूनिया है ठीक है और गाइस साथ के साथ और गाइस इतना परिशान इन लोगों ने कर रखा ना मेरे को वैसा लगता है नहीं किसी नहीं से जंगल में छोड़के आजाओं पूरा काम आम निप्टा के तब लिया हूं जाके तना लंगन लोगों ने काटा हुआ है कि जिसका कोई जबाब नहीं मैंने और ओमने खोली है दुकान जो की है अपने सब्सक्राइब करें बाताओ आपको क्या खाना पसंद करोगे आप सोया बीन मलाई सोया बीन हमना इस देखे गाइस पहले से हमने जो है मसारा प्रिपेर करके लख लिया है तो गाइस अब मैं आपको बनाना सिखाऊंगा कैसे बनाते हैं चलिए गाइस यह है अपनी फ्रेश सोया बीन गाइस जो हमने अच्छे से दोके रख लिए और आम गाइस और गाइस यह प्योर वैजा बिना अनियन कारले काम लोग बनाने वाले हैं गाइस कोड़े से पतीले की जरूवत होगी उसके बाद गाइस मैंने पहले से जो मस और गाइस यह हमारा पहले से मैश्ट वह है मसाला और यह है क्रीम गाइस यह मैश्ट मसाला और गाइस अब इसको डालने वाले अब तो हम मसाला परे इसको रख लेंगे मसाले को बन जाएगा हम आपको तब दिखाएंगे बीच पीच का पर मैं आपको देता रहूंगा देखिए कैसा मिला हमें अंगूर हाट शेप का गाइस यह कहीं से भी जुड़ा नहीं है गाइस क्या करता है इसके उपर हाट खाना नहीं पर इसको खाने झाहिए क्योंकि मिलते हॹे फिर देर में